तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की Infranews. पहली खबर आ रही है Karnataka rail infrastructure development company limited या के राइड से रिलेटेड, जिन्होंने अप्रोच किया है इंटीग्रल कोच फैक्ट्री को ताकि वो सप्लाई कर सके Vande Bharat metro rakes Bengaluru suburban railway project के लिए। अब इसका मतलब क्या है? तो दोस्तों अभी जो बेंगलुरु सबर्बन रेलवे प्रोजेक्ट बन रहा है, यहाँ पर बाहर से देश भर के लिए ग्लोबल टेंडर्स इन्वाइट किए गए थे ताकि कंपनीज आके यहाँ पर इस सबर्बन रेलवे लाइन के लिए रेक्स या जो कोचेस वगैरह होती है वो बनाकर दे सके। अनफॉर्चुनेटली जो प्राइसिंग यहाँ पे एस्टिमेट की गई थी उस प्राइसिंग पे कोई भी कंपनी सामने नहीं आई। यहाँ पर ना बी एच ई एल ने इंटरेस्ट दिखाया, ना भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड ने दिखाया, ना स्पेनिश रेल मैन्युफैक्चरर सी एफ ने दिखाया। अब इन दी एंड हो गया ये है कि इनको अप्रोच करना पड़ा है इंटीग्रल कोच फैक्ट्री को, जो वंदे भारत मेट्रो बना चुकी है और प्रॉबेबली ऐसे ही कुछ ट्रेन बनाकर वो देना चाहेंगे अब बेंगलुरु मेट्रो को। तो काइंड ऑफ दोस्तों कॉस्टिंग का इशू यहाँ पे है और ऑब्वियसली ICF के अंदर काफी कमियां क्यों ना हो, लेकिन कॉस्टिंग के मामले में उनको कोई कम्पीट नहीं कर सकता। और एक्सपेक्टेड है कि 9.17 करोड़ रुपीस में ये एक कोच बना लेंगे और इसका जैसे 2806 करोड़ का ये टेंडर होगा 306 कोचेस का। देखते हैं अब ICF के बाद की मीटिंग्स में कैसी चीजें डिक्लेयर होती है। अगली दोस्तों जो खबर आ रही है वो है मुंबई मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन से रिलेटेड, जिन्होंने इशू किया है एक टेंडर जियो टेक्निकल सॉइल इन्वेस्टिगेशन के लिए। तो ये 16 kilometre of Mumbai metro line 11 के लिए होगा। बेसिकली ग्रीन लाइन की एक्सटेंशन है। तो जो ग्रीन लाइन है वो अराउंड वडाला में खत्म हो जाती है और उसके आगे एक नया अलाइनमेंट सोचा गया है जहां पर कोर साउथ मुंबई और साउथ सेंट्रल मुंबई में से गुजरते हुए ये लाइन सी एस एम टी तक पहुंचेगी और इसके लिए रिसेंटली बिड्स इनवाइट की गई थी। तो यहाँ पर ये बेसिकली तीसरी लाइन हो गई मुंबई के अंदर जो कि अंडरग्राउंड होने वाली है। लाइन 3 कंप्लीटली अंडरग्राउंड है, लाइन 7 का कुछ हिस्सा अंडरग्राउंड है और अब ये तीसरी वाली होगी। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो है भुवनेश्वर से, जहां पर जो स्टेट कैपिटल की सड़कें हैं उनको यूनिफॉर्म लुक्स मिले, फुटपाथ और साइकिलिंग ट्रैक जो है वो एक स्टैंडर्ड्स के हिसाब से बनाया जाए, इसलिए भुवनेश्वर डेवलपमेंट अथॉरिटी ने नोटिफाई किए हैं BDA street design regulation 2024। तो दोस्तों देखा जाए तो हमारे शहरों के लिए ये बहुत ही ज्यादा बड़ा कॉन्सेप्ट है और भुवनेश्वर इसमें लीप फॉरवर्ड कर रहा है। अगर आपने फॉरेन के शहर देखे होंगे तो वहाँ पे ग्रिड पैटर्न्स होते हैं, बड़ी सड़कें फिर छोटी सड़कें, कल्ड सैक्स जो है बनाए जाते हैं, स्पेसिफिकली डिजाइन होता है कि कर्व का लेंथ कितना होना चाहिए और उस चीज को मेंटेन भी किया जाता है। हमारे देश के अंदर है वैसे स्टैंडर्ड्स कई शहरों में घंटा कुछ मेंटेन नहीं होता, लेकिन यहाँ पर भुवनेश्वर ने डिसाइड किया है कि वो ना सिर्फ ये नए स्टैंडर्ड्स को रेगुलेट करेंगे आज के जमाने के हिसाब से, लेकिन रिकंस्ट्रक्शन भी करेंगे और रेट्रोफिटिंग भी करेंगे प्राइमरी रोड्स के ऊपर, और जो नए रोड्स होंगे उनके ऊपर ऑब्वियसली इसको एनफोर्स किया जाएगा। तो होपफुली अगर चीजें सही जाती है तो 5 से 6 साल में भुवनेश्वर की जो सारी सड़कें हैं ये सच में बहुत अच्छी होगी। अगली खबर दोस्तों और ये metro train services on green line से रिलेटेड, जो कि बेंगलुरु मेट्रो का हिस्सा है और यहाँ पर जो एक्सटेंशन जो है उसको प्लान किया गया है ओपन अप करने के लिए इस साल के अंत तक। तो ये एक्सटेंशन है नागसांद्रा से लेकर माधवारा के बीच में, और वैसे दोस्तों अगस्त 16 को यहाँ पर दो एंड हाफ मंथ तक ट्रायल लिए जाएंगे।
ऑब्वियसली टेक्निकल टीम यहाँ पे बहुत ज़्यादा ओवरलुकिंग करेगी और उसके हिसाब से जो टेस्ट आते हैं उसके रिजल्ट के बाद में प्रोबेबिलिटी है कि साल के अंत के आसपास ये मेट्रो रेल लोगों को सर्व करने के लिए रेडी हो जाएगी। अगली दोस्तों जो खबर आ रही है वो है दोनाकोंडा एयरशिप से रिलेटेड, जो प्रकाशम डिस्ट्रिक्ट के अंदर आता है और एक वर्ल्ड वॉर टू के दौरान यूज करने वाला एक एयरशिप था और अभी इसको डेवलप करने का काम शुरू कर दिया है as an aviation facility for public use. सत्रह अठारह में वैसे इसका सर्वे किया गया था और यहाँ पर कहा गया था कि कोल्ड स्टोरेज बनाया जाएगा वगैरह वगैरह, और लेकिन इसकी वजह से आंध्र प्रदेश के अंदर अभी एक नई एयर स्ट्रिप जुड़ जाएगी। वैसे दोस्तों मैंने एक वीडियो भी बनाया था कि चार सौ से ज़्यादा ऐसे एयर स्ट्रिप्स है जिनको गवर्नमेंट रेडी करके रखना चाहती है, फिर चाहे वो डिफेंस के हिसाब से हो या कुछ जो स्ट्रिप्स होगी उनको सिविलियन पर्पस के लिए भी इस्तेमाल किया जा सके, रेगुलरली भी, वीकली भी और हो सके तो ड्यूरिंग इमरजेंसी भी। तो अकॉर्डिंगली जो स्ट्रिप्स को ये रिवाइव करने का कार्यक्रम है ये अभी आगे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। अगली खबर दोस्तों आ रही है एग्रीकल्चर मिनिस्टर शिवराज सिंह चौहान से रिलेटेड, जिन्होंने कहा कि वो इन्वेस्ट करेंगे अठारह हजार करोड़ रुपए हंड्रेड एक्सपोर्ट क्लस्टर्स बनाने के लिए फॉर एग्रीकल्चर और छह हजार आठ सौ करोड़ रुपए वो इन्वेस्ट करेंगे to push self sufficiency in pulses production. तो दोस्तों पल्सेस के बारे में अगर आप समझते होंगे, जो मटकी होती है जिनको हिंदी में करधान्य भी कहते हैं, ये बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे डाइट का और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट भी होते हैं क्योंकि इनको स्टोर किया जा सकता है। हम अनफॉर्चुनेटली इसमें से कुछ हिस्सा हम इंपोर्ट करते हैं और उसकी वजह से प्राइसेस बढ़ती भी है। ये चीज़ें जो है यहाँ पर गवर्नमेंट जो है काइंड ऑफ पुश करेगी इसके प्रोडक्शन को। और एक्सपोर्ट क्लस्टर्स, अब देश में कई सारे प्रोड्यूसर से भी बनता है जो कि एक्सपोर्ट क्वालिटी का बनना शुरू हो गया है। हालांकि कुछ डिस्ट्रिक्ट्स ऑलरेडी इसके अंदर एक्सपर्टीज हासिल कर चुके हैं, लेकिन एक नॉर्मल फार्मर को एक्सपोर्ट पे पहुंचाने के लिए जरूरत होती है मैकेनिज्म्स की और इस तरीके के हंड्रेड एक्सपोर्ट क्लस्टर्स देश भर में बनाए जाने वाले हैं शिवराज सिंह चौहान के एग्रीकल्चरल डिपार्टमेंट के द्वारा। इसके अलावा एक और प्लान है कि fifty thousand climate friendly villages बनाने का और पंद्रह सौ न्यू सीड वेराइटीज डेवलप करने का, जो कि भारत के हिसाब से स्पेसिफिकली होंगे। तो मॉडर्न, ट्रेडिशनल, सस्टेनेबल सब चीज़ यहाँ पे मिक्स हो रही है। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो है यूपी से, जहां पर योगी आदित्यनाथ ने डायरेक्ट किया है एक new policy to encourage private investment in states higher education sector. तो दोस्तों एक इंपॉर्टेंट मीटिंग ली गई थी मंगलवार को, जहां पर एम्फेसिस किया गया कि one district one division one university के हिसाब से एक प्लान बनाया जाए और यहाँ पे एक एक यूनिवर्सिटी सेटअप किया जाए। तो वैसे वन डिवीजन पहला गोल होगा, अट्ठारह डिवीजन यूपी में सेटअप किए गए हैं जहां पर हर डिवीजन में कम से कम एक यूनिवर्सिटी होनी ही चाहिए, ऐसा काम किया जाएगा। वैसे दोस्तों ये प्रोजेक्ट अगर देखा जाए तो ऑलमोस्ट कंप्लीट ही हो गया है और जो अगला गोल होगा वो होगा वन डिस्ट्रिक्ट वन यूनिवर्सिटी। पैंतीस डिस्ट्रिक्ट है यूपी के अंदर और हर एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर भी यूनिवर्सिटी बनाने का काम किया जा रहा है, स्पेशली अंडर सर्व जो डिस्ट्रिक्ट है वहां पर। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो स्टेट रन असेंबली इलेक्शन से रिलेटेड, जहां पर हरियाणा गवर्नमेंट ने फाइनली ग्रांट कर दिया है एडमिनिस्ट्रेटिव और financial approval for construction of much awaited eight seventy two bedded multi speciality government hospital in Gurugram city. The chief medical officer of Gurugram doctor Virendra Yadav ने भी यहाँ पर कहा है। और एक आउटले बेसिकली यहाँ पर रखा गया है नाइन नाइनटी करोड़ का For the construction of hospital building and setting up other infrastructural facilities. अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो है अहमदाबाद से, जहाँ पर एक लाख स्क्वायर मीटर का जो है लैंड टीपी स्कीम के अंतर्गत दिया गया है, जो कि एसजी रोड के पास में है। तो बेसिकली ये स्पोर्ट्स infrastructure बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा और 2036 ओलंपिक्स के हिसाब से चीजें की जा रही है। आपको पता ही होगा कि ओलंपिक्स को इंडिया में लाने का प्रयास हो रहा है छत्तीस में और अहमदाबाद को इसके लिए जो है पोजिशन किया जा रहा है। तो ऑब्वियसली सोशल infrastructure यहाँ पे बनना बहुत जरूरी है। लैंड पार्सल जो वैसे काफी बड़ा है और जो पूरा का स्पेस वैसे भी होने वाला है इसके आसपास का, ये ओलंपिक्स के लिए ही डेडिकेट किया जाने वाला है। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो है M O E F C C से रिलेटेड, जो कि बेसिकली जॉइंट वेंचर है। ये एक रीजनल एम्पावर्ड कमेटी है और इन्होंने ग्रीन सिग्नल दे दिया है for work of grading railway line between Akola and Khandwa from metre gauge to broad gauge. तो दोस्तों जो मेलघाट टाइगर रिजर्व है यहाँ से पहले लाइन गुजरनी थी। अब ऑब्वियसली पहले तो जो मीटर गेज लाइन थी तो यहाँ पे इतना बड़ा इशू नहीं था, लेकिन ब्रॉड गेज लाइन जंगल में से बनना जहाँ पर 120, 130, 40 स्पीड पे ट्रेन दौड़ेगी, तो ऑब्वियसली यहाँ पर जो है चीज़ों को ध्यान रखना जरूरी था। लेकिन अब ये परमिशन दे दी गई है और ये जो one of the oldest tiger reserve है कंट्री का, जहाँ पचास से पचपन टाइगर है, रिच फ्लोरा एंड फौना है, इसके पास से रेल लाइन गुजरेगी और ब्रॉड गेज कन्वर्जन की वजह से यहाँ की कनेक्टिविटी बेहतर बनेगी। आज के आस पी टी सवाल के बारे में बात करें तो एस्पिरेंट पूछते हैं, we have seen politicians openly speak about stopping Dharavi development when they get to power, what if same fate goes with the bullet train project, your opinion? यार देखो अगर हो गया तो यार मैं क्या कर सकता हूँ, आप को बता के देखिए। अभी फॉर एग्जाम्पल धारावी डेवलपमेंट को जो है रीजन अपोज करने के बहुत सारे हैं, जो वोट बैंक वहां पर है उसको ब्रेन वॉश किया गया है कि आपको जो है दूर भगा दिया जाएगा, बिजनेस खत्म कर दिए जाएंगे। और वो काफी जो आप कहे तो मिडिल क्लास या poor kind of vote bank है कि इनकम का ही ज्यादा ना हो, मुंबई के सबसे पुअर में आ जाएंगे, तो वहां पे उनको कंसोलिडेटेड अभी वोट बहुत बड़ा स्ट्रॉन्ग है। आप सोच के देखिए लाखों लाखों वोट एक ही माइंडसेट और एक ही काइंड ऑफ ब्लॉक में वोट करते हैं, अगर वो पसर गए वहां पे और ज्यादा लोग आ गए तो वो चीज हो नहीं पाएगी, तो पॉलिटिशियंस तो अपोज करेंगे, कुछ भी कारण बताएंगे। और हमारे देश में एजुकेशन की कमी बहुत ज्यादा है तो ये चीजें होती भी है। बुलेट ट्रेन का देखो यार मैं एग्जैक्टली नहीं जानता क्या हो सकता है, हालांकि एक जॉइंट वेंचर है, डॉक्यूमेंट साइन हो चुके हैं, फंडिंग जो है क्लियर्ड आउट है और महाराष्ट्र के अंदर जमीन का एक्विजिशन भी पूरा हो चुका है, तो हो सकता है कि हमें महाराष्ट्र के अंदर उंगलियां नजर आएगी, यानी कि छोटे मोटे जो है इश्यूज क्रिएट किए जाएंगे ताकि कंस्ट्रक्शन थोड़ा बहुत स्लो हो, लेकिन कंप्लीटली प्रोजेक्ट को जैसे बंद कर दिया गया था, लैंड को प्रोसेस बंद कर दी गई थी, कॉन्ट्रैक्टिंग बंद कर दिया गया था, वैसा होना बहुत मुश्किल है। लेकिन फिर भी कुछ कहा नहीं जा सकता। पॉलिटिक्स और लॉज एंड जो कोई काइंड ऑफ डेमोक्रेसी के अंदर इतने लूप होल्स होते हैं और इतने तरीके होते हैं कानूनी तरीके से भी चीजों को रोक के रखने के लिए कि उनका अगर इस्तेमाल करने का डिसीजन गवर्नमेंट ले तो उसके बाद में कोई भी कुछ उखाड़ नहीं पाएगा। तो वो चीजें जो है मैं खुद प्रेडिक्ट नहीं कर सकता और होपफुली मैं नहीं चाहता कि एटलीस्ट जो चीजें बन रही है, चाहे वो मेट्रोज हो, रोड प्रोजेक्ट्स हो, वो बंद ना हो। और वैसे तो ओपनली स्टेटमेंट्स दिए गए हैं कि हम सारे टेंडर्स जो है कैंसिल कर देंगे, सारे वर्क ऑर्डर्स कैंसिल कर देंगे। अब पता नहीं यार कैसे आगे चीजें जाती है। बाकी आप लोगों को क्या लगता है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। वीडियो अगर कोई अच्छा लगा होगा तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना। वैसे कि यहाँ पे एंड में एक स्पॉइलर देना चाहता हूँ, सुधांशु मनी सर जो वंदे भारत ट्रेन के फाउंडर है, उनके साथ में रिसेंटली मैंने और सौरभ राउत ने एक पॉडकास्ट रिकॉर्ड किया है और प्रॉबेबली इस वीकेंड को वो पब्लिश हो जाएगा। मैं अपडेट्स वैसे देते रहूंगा। बाकी वीडियो अच्छा लगा होगा तो वापस एक बार लाइक करना और मिलेंगे अगले वीडियो में।